नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
लॉकडाउन में नौकरी गंवाने वालों को मोदी सरकार दे सकती है छह माह तक berojgari bhata. केंद्र की मोदी सरकार लॉकडाउन में नौकरी गंवाने वाले को बड़ी राहत देने जा रही है। केंद्रीय श्रम मंत्रालय बेरोजगारों को बड़ी राहत देने पर विचार कर रहा है। नए प्रस्ताव के मुताबिक कर्मचारी राज्य बीमा निगम से जुड़े कर्मचारियों को बेरोजगार होने की स्थिति में छह महीना तक भत्ता दिया जाएगा। यह भत्ता अंतिम वेतन के पचास फीसदी के बराबर होगा। बता दें कि इकोनॉमिक टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक 20 अगस्त को ईएसआईसी के सदस्यों की बैठक में इस प्रस्ताव को पेश किया जाए। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार अगले तीन दिनों तक झारखंड के सभी स्थानों पर भारी बारिश हो सकती है। मौसम पूर्वानुमान में बताया गया है कि 15 अगस्त तक भारी बारिश हो सकती है। बता दें कि रांची, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, बोकारो, सिमडेगा, सरायकेला, खरसावां, गुमला, हजारीबाग, खूंटी, रामगढ़, पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लोहरदगा के कुछ जगहों पर भारी बारिश की संभावना जताई गई है। इस दौरान गर्जन और वज्रपात का भी अलर्ट जारी किया गया है। झारखंड के सभी स्कूलों को सीबीएसई से मान्यता दिलाएगी सरकार। राज्य के सभी 24 जिला स्कूलों को सीबीएसई से मान्यता दिलाई जाएगी। इससे पहले जिला स्कूलों की कमियां दूर की जाएगी और मानकों को पूरा किया जाएगा। राज्य सरकार इसकी तैयारी कर रही है और सत्र 2021-22 से मान्यता देने के लिए प्रस्ताव सीबीएसई को भेजा जाएगा। बता दें कि जिला स्कूल में सीबीएसई पाठ्यक्रम का प्रयोग सफल हुआ तो उसे राज्य में खुलने वाले चौवालीस और सोलह लीडर स्कूल में भी लागू किया जाएगा। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के निर्देश के बाद राज्य में लीडर स्कूल खोलने का प्रस्ताव कैबिनेट को भेज दिया गया है। झारखंड में आज छह सौ उनतीस नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो बोकारो से ग्यारह, चतरा एक, देवघर बारह, धनबाद उनासी, दुमका एक, पूर्वी सिंहभूम एक सौ अड़तीस, गढ़वा तेईस, गिरिडीह चार, गोड्डा ग्यारह, गुमला तेरह, हजारीबाग सोलह, जामताड़ा दो, खूंटी पच्चीस, कोडरमा आठ, लातेहार अट्ठाईस, लोहरदगा नौ, पाकुड़ आठ, पलामू इकतीस, रामगढ़ पच्चीस, रांची अठहत्तर, साहिबगंज चार, सरायकेला तिरपन, सिमडेगा तीस और पश्चिमी सिंहभूम से उन्नीस मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या बीस हज़ार नौ सौ पचास है, जबकि तेरह हज़ार तेरह लोग स्वस्थ हुए और दो सौ नौ की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या चौबीस लाख उनसठ हज़ार छः सौ तेरह है, जबकि सत्रह लाख पचास हज़ार छः सौ छत्तीस लोग स्वस्थ हुए, अड़तालीस हज़ार एक सौ चौवालीस की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस चौंसठ हज़ार एक सौ बयालीस मिले हैं, जबकि चौवन हज़ार सात सौ छिहत्तर लोग स्वस्थ हुए हैं। राज्य में पाँच की मृत्यु हुई है, जो पूर्वी सिंहभूम से एक, धनबाद से एक, बोकारो से एक, सिमडेगा से एक और रांची से एक की मौत हुई है। राज्य में छह सौ एक लोग स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: पूर्वी सिंहभूम अठारह सौ ग्यारह, रांची सत्रह सौ तिरासी, धनबाद चार सौ पच्चीस, पलामू तीन सौ इक्यानवे, हजारीबाग तीन सौ पाँच, सरायकेला दो सौ संतानवे, कोडरमा दो सौ संतानवे, खूंटी दो सौ बानवे, सिमडेगा दो सौ दो, देवघर एक सौ निन्यानवे, लातेहार एक सौ छियासी, साहेबगंज एक सौ तिरासी, पाकुड़ इकतीस, जामताड़ा इक्यावन, गोड्डा इकसठ, लोहरदगा उनासी, दुमका नवासी, गिरिडीह एक सौ दस, चतरा एक सौ सोलह, पश्चिमी सिंहभूम एक सौ उनचास, गुमला एक सौ तिरपन, गढ़वा एक सौ उनहत्तर, रामगढ़ एक सौ उनहत्तर, बोकारो एक सौ अस्सी।
पारा शिक्षक आंदोलन की तैयारी। राज्य के पारा शिक्षक लगभग दो बरस बाद एक बार फिर आंदोलन की तैयारी कर रहे हैं। झारखंड एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा ने पारा शिक्षकों की प्रस्तावित सेवा शर्त नियमावली चार सितंबर तक कैबिनेट से पारित कराने की मांग की है। चार सितंबर तक पारा शिक्षकों के लिए प्रस्तावित सेवा शर्त नियमावली कमेटी से स्वीकृति नहीं होने पर राज्य के लगभग इकसठ हजार पारा शिक्षक पाँच सितंबर से चरणबद्ध आंदोलन करेंगे। बिना मास्क वाहन चलाने पर पाँच सौ रुपये जुर्माना का चलेगा अभियान। झारखंड में संक्रमण को रोकने के लिए सख्त कदम उठाए जाएंगे। इसके तहत पुलिस बिना मास्क के वाहन चलाने वालों और बिना मास्क के वाहन में सफर करने वालों के खिलाफ अभियान चलाएगी। बिना मास्क के पकड़े जाने पर मोटर वाहन अधिनियम की धारा एक सौ उनासी के तहत पाँच सौ रुपये जुर्माना लिया जाएगा। बता दें कि पूर्व में बिना मास्क के वाहन चलाने वाले और घूमने वालों के खिलाफ सौ रुपये जुर्माना का प्रावधान किया गया था। स्वतंत्रता दिवस पर रोजगार और berojgari bhata पर घोषणा। मुख्यमंत्री किसानों का कर्ज माफी करने की तैयारी की घोषणा कर चुके झारखंड के मुख्यमंत्री 15 अगस्त को शहरी श्रमिक रोजगार योजना की शुरुआत का ऐलान कर सकते हैं। सूत्रों की माने तो यह एक तरह से रोजगार गारंटी योजना की तरह होगी। शहरों में रहने वाले 18 बरस से ज़्यादा उम्र के अकुशल श्रमिक को एक वित्तीय वर्ष में कम से कम 100 दिन की रोजगार की गारंटी दी जाएगी। अगर किसी कामगार को आवेदन करने के 15 दिन के अंदर काम नहीं मिला तो वह berojgari bhata का हकदार होगा। मोराबादी मैदान में किया गया स्वतंत्रता दिवस समारोह का फुल ड्रेस रिहर्सल। रांची के मोराबादी मैदान में 15 अगस्त 2020 को सुबह 9 बजे स्वतंत्रता दिवस मुख्य समारोह का आयोजन किया जाएगा। कार्यक्रम में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन द्वारा राष्ट्र ध्वज फहराया जाएगा। गृह मंत्रालय द्वारा दिए गए दिशा निर्देश को ध्यान में रखते हुए कोरोना वायरस के कारण कार्यक्रम में सीमित व्यक्तियों की सहभागिता के साथ स्वतंत्रता दिवस मनाया जाना है, जिसके मद्देनजर समारोह की तैयारियों का जायजा लेने के लिए रांची उपायुक्त छवि रंजन की अगुवाई में फुल ड्रेस रिहर्सल किया गया। डीजीपी हटाने के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र, झारखंड सरकार, यूपीएससी को जारी किया नोटिस। झारखंड में प्रभारी डीजीपी की नियुक्ति को चुनौती देने वाली याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र, राज्य सरकार और यूपीएससी को नोटिस जारी किया। अदालत ने पूर्व डीजीपी कमल नयन चौबे को भी प्रतिवादी बनाने का निर्देश दिया है। बता दें कि शीर्ष अदालत में दाखिल याचिका में आरोप लगाया गया है कि सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन का उल्लंघन कर दो साल के लिए डीजीपी के पद पर नियुक्त किए गए कमल नयन चौबे को नौ महीना के भीतर पद से हटा दिया गया। झारखंड की सब्जियां कृषि मंत्री ने हरी झंडी दिखाकर ट्रक को किया रवाना। अब विदेश में भी झारखंड की उपजी सब्जियां का मजा लिया जा सकेगा। इसके तहत पहला कदम उठाते हुए राज्य के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने सब्जियों से भरे ट्रकों को हरी झंडी दिखाकर कोलकाता के लिए रवाना किया।
कोलकाता एयरपोर्ट से सब्जी विदेश भेजी जाएगी। इससे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर झारखंड की पहचान बनेगी और किसान आत्मनिर्भर बनेंगे। बता दें कि रांची बाजार समिति के सचिव अभिषेक आनंद ने बताया कि राज्य सरकार के इस कदम से रांची के किसानों की पहचान अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बनेगी। तिरंगा मास्क की बिक्री पर रोक, होगी कार्रवाई। संक्रमण से बचाव के लिए केंद्र एवं राज्य सरकार द्वारा जारी दिशा निर्देश में मास्क का उपयोग किया जाना सम्मिलित किया गया है। बाजारों में विभिन्न प्रकार के मास्क की बिक्री भी हो रही है। पिछले कुछ दिनों से बाजारों में तिरंगा मास्क की बिक्री की जा रही, जिसे लेकर रांची जिला प्रशासन ने ऐसे मास्क की बिक्री पर रोक लगा दी है। आपको बता दें कि रांची अखिलेश सिन्हा ने तिरंगा मास्क की बिक्री पर रोक के निर्देश दिए हैं। रोक के बावजूद बिक्री करने वालों पर कार्रवाई की जाएगी। नाई समाज ने तीन माह का किराया माफ करने को लेकर की बैठक। मेदिनीनगर जिला नाई संघ की बैठक गुरुवार को सुरेश ठाकुर की अध्यक्षता में हुई। बैठक में सभी सैलून संचालकों ने वर्तमान समस्याओं पर चर्चा की। मौके पर उपस्थित जिला सचिव रुचिर तिवारी ने कहा कि आज नाई समाज कोरोना महामारी के बाद से सबसे ज़्यादा लाचार एवं अभावग्रस्त है। उन्होंने कहा कि नगर निगम के दुकान का भाड़ा भी इन सैलून चालकों को देना पड़ता है, जिसको देना काफ़ी मुश्किल हो रहा है। ऐसी परिस्थिति में मेदिनीनगर नगर निगम एवं जिला परिषद की जो दुकान है, तीन माह तक इनका किराया माफ़ कर देना चाहिए। संक्रमण जांच कराने वाले का पहचान पत्र, मोबाइल नंबर दर्ज का आदेश। धनबाद डीसी। धनबाद डीसी सह अध्यक्ष जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकार उमाशंकर सिंह ने संक्रमण की जांच कराने वाले सभी लोगों का पहचान पत्र तथा मोबाइल नंबर एवं पूरा पता दर्ज कराने का आदेश ट्रूनेट, आरटीपीसीआर, पाथ काइट एवं लाल पैड लिमिटेड के नोडल पदाधिकारी को दिया है। पलामू के किसानों को दो सौ छियासठ रुपये में यूरिया देने का आदेश। उपायुक्त उपायुक्त शशि रंजन के निर्देश पर गुरुवार को छतरपुर अनुमंडल पदाधिकारी एनपी गुप्ता ने छतरपुर प्रखंड में स्थित खाद दुकानों का निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान उन्होंने पाया कि दुकानदार द्वारा 45 किलो यूरिया का पैकेट 320 रुपये में दिया जा रहा है, जो कि इसका उचित मूल्य दो सौ छियासठ रुपया दर्ज था। आपको बता दें कि उपायुक्त शशि रंजन ने बताया कि 45 किलो यूरिया के पैकेट का मूल्य मात्र दो सौ छियासठ रुपया है। उपायुक्त ने सभी प्रखंड में टीम बनाकर प्रखंडों में बिकने वाले यूरिया के दामों पर नजर रखने का निर्देश। झारखंड के चार पुलिस अधिकारी 15 को होंगे राष्ट्रपति से सम्मानित। झारखंड के चार पुलिस अधिकारी को राष्ट्रपति 15 अगस्त को सम्मानित करेंगे। गृह मंत्रालय की ओर से पुलिसकर्मियों के नाम की सूची जारी की गई है। बता दें कि झारखंड से DSP Neeraj Kumar, sub inspector Pushpraj Kumar के नाम सम्मिलित हैं। वहीं झारखंड कैडर के दो सीबीआई भी सम्मिलित हैं।
राजधानी के सभी कुरियर बॉय की संक्रमण जांच होगी। शहर की एक कुरियर कंपनी में आधा दर्जन कर्मचारियों के पॉजिटिव होने के बाद रांची जिला प्रशासन अब शहर के सभी कुरियर बॉय की कोरोना जांच कराएगा। इसके लिए लोगों की सूची तैयार की जा रही है। साथ ही साथ ऑनलाइन कमर्शियल वेबसाइट के अधिकारियों से भी संपर्क कर उनके यहाँ काम करने वाले कर्मचारियों की सूची मांगी गई है। रांची में बनेंगे नौसेना के युद्धपोत के इंजन। रांची में भी अब नौसेना के जहाज़ों के इंजन बनेंगे। भारतीय नौसेना के लिए मध्य दर्जे वाले युद्धपोत का निर्माण किया जाएगा। रक्षा मंत्रालय के Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited के रांची स्थित मेरीन डीजल इंजन प्लांट में इंजन का निर्माण होगा। इंजन का निर्माण एचईसी और रक्षा मंत्रालय के प्रतिष्ठान गार्डन रीच मिलकर करेंगे। कोचिंग खोलने की मांग। झारखंड कोचिंग एसोसिएशन का एक प्रतिनिधिमंडल गुरुवार को सांसद सह भाजपा प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश से मिला। उन्होंने सांसद से सोशल डिस्टेंसिंग के साथ ऑनलाइन थ्री कोचिंग संस्थानों को खोलने की मांग की है। इसके साथ ही उन्होंने लॉकडाउन की अवधि का किराया माफ करने और संस्थानों को सरकार से आर्थिक मदद पहुंचाने की भी मांग की है। ओबीसी को 27 प्रतिशत आरक्षण की घोषणा करे सीएम। राष्ट्रीय ओबीसी मोर्चा के प्रदेश कार्यकारिणी की बैठक गुरुवार को हरमू स्थित कार्यालय में हुआ। प्रदेश अध्यक्ष राजेश कुमार गुप्ता ने कहा कि चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ओबीसी को 27 प्रतिशत आरक्षण देने की घोषणा कर अपना वादा पूरा करे। उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय ओबीसी मोर्चा लगातार पिछड़ों के आरक्षण बढ़ाने के लिए आंदोलन करती रही है। बाल गृहों व वृद्धाश्रमों में होगी संक्रमण की जांच। संक्रमण का फैलाव रोकने के लिए राज्य भर के बाल गृहों व वृद्धाश्रमों में कोरोना जांच कराई जाएगी। राज्य सरकार के आदेश पर जिलों के डीसी के द्वारा जांच के आदेश दिए गए हैं। रांची से सटे खूंटी जिला में सहयोग विलेज, आशा किरण सेल्ट, आशा ज्योतिष बालगृह इत्यादि वृद्धाश्रमों में रहने वाले की कोरोना जांच कराई जाएगी। सरकार के स्तर पर कोरोना जांच कराए जाने के बाद प्रत्येक माह मेडिकल जांच के लिए टीम भेजने का आदेश भी दिया गया है। बदल जाएगा झारखंड का प्रतीक चिन्ह। 14 अगस्त से झारखंड का प्रतीक चिन्ह बदल जाएगा। इसके लिए नए प्रतीक चिन्ह का अनावरण होना है, जिसके लिए सभी तैयारी पूरी कर ली गई है। गुरुवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन राजभवन पहुंचकर राज्य सरकार के नए प्रतीक चिन्ह के अनावरण कार्यक्रम में सम्मिलित होने के लिए राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू को आमंत्रित किया है। मालूम हो कि वर्ष 2000 में झारखंड अलग राज्य बनने के बाद से अब तक जिस प्रतीक चिन्ह का इस्तेमाल हो रहा था, उसमें स्वास्तिक चिन्ह बना हुआ था। झारखंड का नया राज्य चिन्ह का विन्यास वृत्ताकार है, जो राज्य की प्रगति का प्रतीक है।
स्थानीय नीति में बदलाव के लिए होगा अध्ययन, मुख्यमंत्री। राज्य की स्थानीय नीति में बदलाव किया जा सकता है, यह संकेत मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने दिया है। उन्होंने गुरुवार शाम प्रोजेक्ट भवन में मीडिया से बात करते हुए स्थानीय नीति में संशोधित की बात कही है। सीएम सोरेन ने प्रोजेक्ट भवन में पत्रकारों से बात करते हुए कहा कि पूर्व में जो स्थानीय नीति परिभाषित की गई है, उस पर कई सवाल खड़े हुए। इसके खिलाफ सरकार पर उतर कर लोगों ने आंदोलन भी किया। सीएम ने कहा कि अध्ययन के बाद ही स्थानीय नीति में बदलाव की दिशा में निर्णय लिया जा सकेगा। झारखंड में आज तेईस हजार रैपिड जांच के लिए चलेगा विशेष अभियान। राज्य भर में शुक्रवार को कोरोना के संक्रमण की त्वरित जांच के लिए अभियान चलाया जाएगा। ये जांच रैपिड एंटीजन किट से की जाएगी। इसके लिए राज्य भर में तेईस हजार चार सौ लोगों के सैंपल कलेक्ट कर एंटीजन किट से जांच करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। बता दें कि इससे पहले बुधवार और गुरुवार को ट्रूनेट व आरटीपीसीआर जांच के लिए अभियान चलाया गया था। 18 अगस्त को प्रोजेक्ट भवन में मंत्रिमंडल की बैठक। मंत्रिमंडल की बैठक प्रोजेक्ट भवन में 18 अगस्त को निर्धारित की गई है। शाम चार बजे से होने वाली इस बैठक में कई प्रस्ताव पर मुहर लगेंगी। बता दें कि सरकार स्वतंत्रता दिवस के मौके पर कई नई योजनाएं शुरू करने जा रही है। इसके अलावा पूर्व में लिए गए फैसले से संबंधित प्रस्ताव पर स्वीकृति के लिए भी रखा जाएगा। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं। Thank you.